देखिए बच्चों, हम लोगों ने चैप्टर नंबर फोर यानी कि लेजर जो है इसको स्टार्ट किया है तो इसमें हम लोग प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर रहे हैं। तो कितने क्वेश्चंस अभी तक हमने कंप्लीट कर लिए हैं? तो छः क्वेश्चंस हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं, ठीक है? और इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं क्वेश्चन नंबर सेवन, ठीक है? तो चलिए सब लोग आ जाइए अपनी टेक्स्ट बुक में पेज नंबर वन पर और देखिएगा क्वेश्चन नंबर सेवन। कौन सा क्वेश्चन देखना है स्टूडेंट्स? क्वेश्चन नंबर सेवन देखना है, ठीक है? तो देखिए इसमें क्या दिया है कि journalise the following transactions, post them into ledger for February 2019। यानी कि हमें यहाँ पर करना क्या है, तो देखिए यहाँ पर हमें जर्नल एंट्रीज भी पास करनी है और लेजर अकाउंट्स भी यहाँ पर हमें प्रिपेयर करने हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, जर्नल एंट्रीज पास करेंगे और फिर इसकी हेल्प से लेजर बनाएंगे, ठीक है। और यहाँ पे देखो डेट कितना दिया है, तो फरवरी 2019। तो चलो यहाँ पे हम लोग डेट भी डाल देते हैं। और देखो इस तरीके से हमारा फॉर्मेट बनेगा, आप जानते ही हैं, है ना। डेट पर्टिकुलर्स, यहाँ पे क्या आएगा, लेजर फोलियो, फिर डेबिट अमाउंट और ये क्रेडिट अमाउंट। यहाँ पे हम लोग डेट डाल देते हैं 2019 और यहाँ पे कौन सा मंथ चल रहा है, फेब, राइट। और फिर उसके बाद यहाँ पर क्या लिखोगे, जर्नल एंट्रीज, और ऊपर क्या लिखोगे, in the books of Sunil. मुझे कैसे पता चला कि यहाँ पे सुनील का ही नाम आएगा, तो देखो अगर आप पहला वाला ट्रांजैक्शन पढ़ोगे ना तो आपको समझ में आएगा। देखिए वहाँ पे क्या लिखा है कि Sunil started business with stock of goods rupees twenty thousand. तो देखो बिजनेस किसने स्टार्ट किया, सुनील ने स्टार्ट किया ना। इसका मतलब क्या हुआ कि हमें यहाँ पे जो भी एंट्रीज करनी है वो हम किसकी बुक में करेंगे, तो सुनील के बुक में करेंगे, ठीक है। इसीलिए मैंने यहाँ पे क्या लिखा है, in the books of Sunil, ठीक है। चलो अब एक एक करके ट्रांजैक्शन देखते जाते हैं और उनके लिए हम लोग जनरल एंट्रीज पास करते जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे पहला ट्रांजैक्शन देखिएगा, एक फरवरी को Sunil started business with stock of goods rupees twenty thousand. मतलब सुनील ने बिजनेस स्टार्ट किया तो क्या क्या लेकर के आए, तो पहला तो स्टॉक ऑफ गुड्स कितने का, बीस हजार का। तो इसे हमें क्या करना होगा, डेबिट करना होगा। क्यों डेबिट, क्योंकि ये हमारे लिए क्या हो जाएगा, असेट्स, और बिजनेस के अंदर असेट इंक्रीज होता है तो क्या करना होता है, उसको डेबिट करना होता है, ठीक है। फिर उसके बाद देखिएगा कैश कितना दिया है, एक लाख सत्तर हजार, यानी कैश अकाउंट को भी हम क्या करेंगे, डेबिट करेंगे, ठीक है। फिर आगे क्या लिखा हुआ है कि आउट ऑफ विच, जिसमें से fifty thousand borrowed from his friend Kedar at the rate of ten percent per annum. यानी कि इन्होंने क्या किया, सुनील ने, सुनिएगा ध्यान से, उन्होंने ना पचास हजार रुपये जो है वो अपने फ्रेंड केदार से बोरो किया, मतलब उसके पास से लिया, यानी एक तरीके से हम बोल सकते हैं कि उन्होंने लोन के तौर पे ये पचास हजार रुपये लिए, ठीक है। तो बताइए ये लाइबिलिटी होगा या फिर असेट्स होगा बिजनेस के ऊपर, तो लाइबिलिटी ही होगा ना। अगर हम किसी के पास से पैसा ले रहे हैं उधारी पे, ठीक है, उधारी पे नहीं मतलब ऐसे ही अगर आप लोन के तौर पे ले रहे हो तो वो आपके ऊपर लाइबिलिटी होगा। और लाइबिलिटी जब भी बढ़ता है तो उसको क्या करना होता है, क्रेडिट करना होता है। यानी कि केदार का जो लोन अकाउंट है ना, इसे हम लोग क्या कर देंगे स्टूडेंट्स, क्रेडिट कर देंगे, ठीक है। और बाकी जो अमाउंट बचेगा वो किस में जाएगा, तो वो जाएगा कैपिटल में, ओके। तो चलो मैं आपको एंट्री करके समझाती हूँ। देखो एक फरवरी को है ना, तो क्या क्या हुआ, पहला तो स्टॉक ऑफ गुड्स, जिसे हमें क्या करना पड़ेगा, डेबिट करना पड़ेगा। यहाँ पे हम लिखेंगे stock of goods account debit, ठीक है।
Stock of goods account debit. और हमें किसे डेबिट करना पड़ेगा? तो जो कैश अकाउंट है ना स्टूडेंट्स, इसे हमें डेबिट करना पड़ेगा। क्या लिखेंगे हम? कैश अकाउंट डेबिट, ठीक है। और हम क्रेडिट किसको करेंगे? तो जो केदार का लोन अकाउंट है ना, उसे हम लोग क्रेडिट करेंगे, क्योंकि सुनील ने उसके पास से पैसे लिए ना, बोरो किए पैसे को। क्या लिखेंगे? To Kedar's loan account. Amount हम कितना लिखेंगे? तो स्टॉक ऑफ गुड्स देखिए कितना दिया है, बीस हज़ार दिया है ना, तो यहाँ पर हम लोग लिख देंगे बीस हज़ार। और कैश कितना दिया गया है? एक लाख सत्तर हज़ार, तो यहाँ पे हम लिख देंगे स्टूडेंट्स एक लाख सत्तर हज़ार, ठीक है। जिसमें से मतलब इसमें से पचास हज़ार रुपये केदार से बोरो किए सुनील ने, तो यहाँ पे केदार के सामने लिखिएगा पचास हज़ार, ठीक है। अभी कितना अमाउंट बच रहा है? देखो डेबिट बैलेंस और क्रेडिट बैलेंस दोनों क्या होना चाहिए? सेम होना चाहिए। तो डेबिट में कितना आ रहा है? देखो एक लाख सत्तर हज़ार और ये बीस हज़ार, कितना हो गया? एक लाख नब्बे हज़ार, ठीक है। देखो यहाँ पे क्रेडिट में क्या है, ये बस पचास हज़ार ही है, यानी कि कितना अमाउंट यहाँ पे बच रहा है। तो देखिएगा एक लाख नब्बे हज़ार में से अगर मैं ये पचास हज़ार को माइनस कर दूँ तो कितना आएगा? जीरो जीरो जीरो, यहाँ पे भी जीरो आ जाएगा, यहाँ पे चार, यानी कि एक लाख चालीस हज़ार, ठीक है। तो ये जो एक लाख चालीस हज़ार है ना, ये बिजनेस के ऊपर क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स? कैपिटल हो जाएगा, ठीक है। तो हम किधर क्या लिखेंगे? To capital account. Journal entries में हमने किया था ना, याद है आप लोगों को चैप्टर नंबर थ्री, उसमें हमने इस तरीके का भी, मतलब इस तरीके के ट्रांजेक्शन्स के लिए भी हमने एंट्रीज की थी, आप लोग को याद होगा, ओके। तो बस यहाँ पे हमने सारी एंट्रीज कंप्लीट कर ली। बताइए क्या क्या आएगा? Stock of goods account debit, cash account debit, ठीक है, और उसके सामने उनके अमाउंट्स हमें लिखने हैं। फिर यहाँ पे क्या लिखेंगे? टू केदार्स लोन अकाउंट, और फिर उसके नीचे हम क्या लिखेंगे? कैपिटल अकाउंट, ठीक है। कैपिटल अकाउंट में क्या आ जाएगा? ये वाला अमाउंट आएगा, और केदार का जो लोन, मतलब लोन अमाउंट जो वहाँ पे दिया गया है क्वेश्चन में, वो हमने इधर लिख लिया, ठीक है। चलो अब इसका नरेशन लिख देते हैं। तो इसका नरेशन हम क्या लिखेंगे स्टूडेंट्स? यहाँ पे लिखेंगे कि being started business with, started business with stock of goods, stock of goods and cash, ठीक है ना। चलो अब आगे चलते हैं, अगला ट्रांजैक्शन देख लेते हैं स्टूडेंट्स। तो यहाँ पे देखिएगा अगला ट्रांजैक्शन, इसमें क्या दिया है कि placed an order for goods worth rupees seven thousand with Mohan for which advance rupees five thousand five hundred was paid. अब इसका मतलब क्या हुआ देखिएगा, सुनील ने क्या किया ना, ऑर्डर प्लेस किया, यानी कि उन्होंने ऑर्डर किया सामान के लिए, मतलब सामान उनको खरीदना था जिसके लिए उन्होंने ऑर्डर किया। जैसे अगर हमें कोई सामान लेना रहता है तो हम लोग भी ऑर्डर करते हैं ना, वैसे ही सुनील ने भी ऑर्डर किया। तो वो गुड्स का प्राइस कितना है स्टूडेंट्स? सात हज़ार है, ठीक है। अभी देखिएगा सुनील ने ना तुरंत के तुरंत, यानी कि एडवांस में कितना पेमेंट किया, तो फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ उन्होंने पेमेंट कर दिया, और जो बाकी का बचा हुआ पेमेंट है वो, वो मतलब कब करेंगे, जब उनको गुड्स रिसीव हो जाएगा तब करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर जब हम लोग एंट्री करेंगे ना तो बताइए कौन सा वाला अमाउंट लिखेंगे, तो जो अमाउंट एक्चुअल में वो पे कर रहे हैं अभी एडवांस के तौर पे वो वाला अमाउंट हम लिखेंगे, ना कि सेवन थाउजेंड, ठीक है। सेवन थाउजेंड आपको कब लिखना है, जब गुड्स रिसीव होगा तब जाके आपको सेवन थाउजेंड लिखना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिएगा स्टूडेंट्स एंट्री हम कैसे करेंगे, तो देखो आपको समझाती हूँ। जितना आपके पास से कैश जा रहा है, रुको, कितना कैश जा रहा है सुनील के पास से, पाँच हज़ार पाँच सौ रुपये, ठीक है, कैश जा रहा है। और कैश यानी क्या होता है, असेट्स, असेट्स कम होता है तो क्या देने का, क्रेडिट देने का, यानी कि कैश अकाउंट को यहाँ पे हम क्रेडिट दे देंगे, ठीक है। और ये पेमेंट हम किसको कर रहे हैं, मोहन को कर रहे हैं ना, मोहन ही नाम है ना, जी हाँ। तो मोहन के अकाउंट को यहाँ पे हम लोग दे देंगे डेबिट, ठीक है। चलिए फिर यहाँ पे एंट्री करते हैं पाँच तारीख का, यहाँ पे डालेंगे पाँच तारीख, ठीक है, Mohan account debit, Mohan's account debit. क्या किया हमने, उसको एडवांस दिया ना, यहाँ पे ब्रैकेट के अंदर लिख दो एडवांस, ठीक, टू कैश अकाउंट। अमाउंट कितना आएगा, पाँच हजार पाँच सौ। इसका नरेशन हम क्या लिखेंगे, being order placed and advance paid, ठीक है, मतलब ऑर्डर प्लेस किया और एडवांस पे किया, राइट, समझा ना आप लोगों को। चलो अब आगे चलते हैं, अगला ट्रांजेक्शन यहाँ पे देख लीजिएगा स्टूडेंट्स क्या दिया है नौ तारीख का, कि purchase stationery for office use rupees four thousand five hundred, यानी कि स्टेशनरी परचेज किया किसके लिए, ऑफिस यूज के लिए, राइट। तो अब इसके लिए एंट्री क्या होगी, स्टेशनरी मतलब क्या हो जाएगा, एक्सपेंस हो जाएगा, एक्सपेंस बढ़ता है तो उसको डेबिट देने का, यानी कि स्टेशनरी अकाउंट को हम लोग डेबिट दे देंगे। और जब हम ये स्टेशनरी खरीद रहे हैं तो कैश में पेमेंट कर रहे हैं, ठीक है, तो कैश अकाउंट को यहाँ पे हमें क्रेडिट देना पड़ेगा, सिंपल है ना। चलो देखते हैं नौ तारीख का, देखो यहाँ पर मैं करती हूँ नौ तारीख का ट्रांजेक्शन, क्या लिखेंगे, स्टेशनरी अकाउंट डेबिट स्टेशनरी। मेरे साथ साथ ना आप लोग भी अपने नोटबुक में लिखते जाइएगा, टू कैश अकाउंट, ठीक है। इसके लिए नरेशन क्या हो जाएगा, यहाँ पे हम लिखेंगे कि बीइंग स्टेशनरी परचेज्ड इन कैश, ठीक है, कैश में हमने क्या किया, स्टेशनरी को परचेज किया, ठीक है, समझ गए ना। यहाँ पे इसका अमाउंट हम लिख देते हैं, तो अमाउंट कितना है, चार हज़ार पाँच सौ। तो ये लीजिए मैंने यहाँ पर लिख दिया स्टूडेंट्स चार हज़ार पाँच सौ।
ठीक है ना। चलो अब आगे चलते हैं। अगला ट्रांजैक्शन यहाँ पर देख लीजिएगा 12 तारीख का। इसमें क्या दिया है कि goods distributed as free sample of rupees two thousand, यानी कि गुड्स को ऐसे ही फ्री सैंपल के तौर पे हमने क्या किया, डिस्ट्रीब्यूट किया है ना। तो जब भी गुड्स को ऐसे फ्री में डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है तो उसको हम लोग किस नाम से जानते हैं, एडवर्टाइजमेंट के नाम से जानते हैं, है ना। वो हम गुड्स क्यों बांट रहे हैं, अपने मतलब एडवर्टाइजमेंट के लिए ही तो बांट रहे हैं ना। इसके लिए यहाँ पे एंट्री क्या बनेगी, देखो एडवर्टाइजमेंट अकाउंट को हम लोग यहाँ पे डेबिट दे देंगे, क्यों, क्योंकि वो हमारा एक तरीके से एक्सपेंस हो जाएगा, राइट। और यहाँ पे क्रेडिट हम किसको देंगे, तो goods distributed as free sample account को हम लोग यहाँ पे क्रेडिट दे देंगे, ठीक है। इस तरीके की एंट्री हमने पहले भी की है तो आपको समझ में आता रहेगा। चलो बारह तारीख का एंट्री यहाँ पे कर लेते हैं। बारह इधर डालेंगे, क्या लिखेंगे, advertisement account debit, advertisement account debit to goods distributed as free sample account, free sample account, ठीक है। इसका अमाउंट कितना दिया गया था, दो हज़ार दिया था ना, जी हाँ। तो हम लोग यहाँ पर लिख लेते हैं दो हज़ार, ठीक है। चलो इसका नरेशन लिखते हैं, क्या लिखेंगे, being goods distributed as free sample. देखो मैंने इसका रीज़न आपको पहले कई बार बताया है तो I think आपको पता ही होगा कि इसको हमने क्रेडिट क्यों किया। मैंने आपको क्या सिखाया था कि अगर गुड्स आपके पास से किसी भी तरीके से जाता है तो उसको इनकम में ही हम लोग कंसिडर करते हैं, ठीक है। इनकम यानी क्या, रेवेन्यू, और रेवेन्यू बढ़ता है तो क्रेडिट देने का, इसके लिए हमने इसको क्रेडिट दिया, ठीक है। डिस्ट्रीब्यूटेड एज फ्री सैंपल, ठीक। चलो आगे चला जाए, अगला यहाँ पे हम लोग ट्रांजेक्शन देखेंगे, ये तो हो गया ना। अगला ट्रांजेक्शन यहाँ पे देखिएगा मिस्टर देव का दिया गया है, क्या लिखा है सत्रह तारीख को कि paid freight rupees four hundred on behalf of mister Dev, यानी कि मिस्टर देव के बिहाफ में हमने पेमेंट किया फ्रेट का, ठीक है। कितना पेमेंट किया, चार सौ। तो देखो बच्चों ये जो फ्रेट हम लोग पे कर रहे हैं वो किसके बिहाफ में पे कर रहे हैं, मिस्टर देव के ना। तो जब हम लोग यहाँ पे एंट्री करेंगे तो फ्रेट नाम नहीं लिखेंगे, क्या लिखेंगे, मिस्टर देव लिखेंगे, क्योंकि उनके ही बिहाफ में हम लोग पेमेंट कर रहे हैं, ठीक है। चलो फिर इसकी एंट्री भी फटाक से कर लेते हैं। तो बताइए यहाँ पे एंट्री क्या बनेगी, तो जो मिस्टर देव अकाउंट है ना इसे हम लोग डेबिट करेंगे और हमारे पास से कैश जा रहा है तो कैश अकाउंट को हम लोग क्रेडिट करेंगे, ठीक है। अभी देखिएगा ये जो मिस्टर देव है इनके अकाउंट को डेबिट करने का मतलब क्या है? तो आप ऐसे समझिए कि ये जो मिस्टर देव है ना, वो हमारे लिए होंगे क्रेडिटर, तभी तो हम उनको पेमेंट कर रहे हैं ना, तभी तो हमें उन्हें पेमेंट करना है, समझ रहे हो कि नहीं? हमें किसे पेमेंट करना होता है? क्रेडिटर को पेमेंट करना होता है, राइट। तो उनके बिहाफ में हम पेमेंट कर रहे हैं, यानी वो हमारे क्या होंगे? क्रेडिटर होंगे, तभी तो हम पेमेंट कर रहे हैं ना। और क्रेडिटर यानी क्या होता है? लाइबिलिटी। अगर हम उनके बिहाफ में पेमेंट कर दे रहे हैं तो जो हमारा लाइबिलिटी है वो क्या होगा? डिक्रीज होगा। लाइबिलिटी डिक्रीज होता है तो क्या करना होता है? डेबिट करना होता है। इसके लिए मिस्टर देव के अकाउंट को हम लोग डेबिट कर देंगे और कैश अकाउंट को क्रेडिट करेंगे, ठीक है। चलो यहाँ पे डालते हैं सत्रह तारीख और हम लिखेंगे mister Dev account debit, mister Dev's account debit to cash account. Amount एक बार देख लेते हैं, देखिएगा यहाँ पे कितना दिया गया अमाउंट, चार सौ रुपये, ठीक है। इसका नरेशन लिख लेते हैं कि बीइंग क्या लिखा हुआ था, एक बार ट्रांजेक्शन देखेंगे ना समझ में आएगा। रुकिए, क्या लिखा था कि paid freight rupees four hundred on behalf of mister Dev. तो यहाँ पे लिखते हैं कि being paid freight on behalf of mister Dev, ठीक। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला ट्रांजैक्शन देखिएगा चौबीस तारीख को। इसमें क्या लिखा हुआ है कि received goods from Mohan as per our order dated fifth Feb and settled his account. यानी कि हमने क्या किया, जैसे यहाँ पे हमने देखा था ना पाँच तारीख को हमने क्या किया था स्टूडेंट्स, हमने ऑर्डर प्लेस किया था गुड्स का, राइट। तो वो जो गुड्स है ना वो हमें रिसीव हुआ, कब रिसीव हुआ, कितने तारीख को, तो चौबीस तारीख को, है ना। चौबीस तारीख को गुड्स हमें रिसीव हुआ और जितना भी पैसा बाकी था वो सब हमने पेमेंट कर दिया। तो बताइए इसके लिए एंट्री क्या होगी, तो देखिएगा हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, गुड्स को परचेस कर रहे हैं ना, तो परचेस अकाउंट को यहाँ पे डेबिट देना पड़ेगा, राइट। और ये एडवांस में भी हमने कुछ पेमेंट किया था, ठीक है। तो जो एडवांस पेमेंट है उसे हम लोग क्या करेंगे, क्रेडिट करेंगे और फिर और हमारे पास से जो कैश जाएगा, क्योंकि बचा हुआ पैसा भी तो हमें देना पड़ेगा ना, तो उसे भी हम लोगों को क्या करना होगा, क्रेडिट ही करना होगा, ठीक है। चलो आपको एंट्री करके बताती हूँ, फिर उसके बाद से एक बार फिर से एक्सप्लेन कर दूंगी, आप समझ जाएंगे, ठीक है। चलिए लिखा जाए, क्या लिखेंगे, परचेज अकाउंट डेबिट, परचेज के सामने कितना अमाउंट लिखेंगे, तो गुड्स का प्राइस कितना, सात हज़ार ना, देखो सात हज़ार ही था, यहाँ पे लिखा है क्या, ये वाले में तो नहीं लिखा, लेकिन पाँच तारीख वाले, मतलब पाँच तारीख वाला ऊपर जाकर के देखो उधर गुड्स का प्राइस कितना लिखा है, सात हज़ार लिखा है। इसके लिए हम इधर क्या लिखेंगे स्टूडेंट, सात हज़ार लिखेंगे, ठीक है। इसमें से हमने एडवांस में कितना पेमेंट किया था स्टूडेंट्स, तो पाँच हज़ार पाँच सौ है ना। तो अब हमें ये पेमेंट नहीं करना पड़ेगा क्योंकि ये हम पहले से दे चुके हैं, यानी एक तरीके से हमारे लिए वो फ़ायदा ही हो गया ना। और फ़ायदा हुआ मतलब रेवेन्यू के अंदर आएगा, रेवेन्यू बढ़ता है तो क्या करने का, उसको क्रेडिट करने का। इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, ये जो मोहन का अकाउंट है ना, इसे हम लोग क्रेडिट कर देंगे। तो यहाँ पे हम लिखेंगे टू मोहन्स अकाउंट, टू मोहन्स अकाउंट, यानी वो जो एडवांस में हमने दिया था ना वो, ठीक है। देखो मैंने यहाँ पे ब्रैकेट में करके लिख दिया। बताइए इसके सामने हम क्या लिखेंगे, पाँच हज़ार पाँच सौ, बराबर। और फिर जो बचा हुआ पैसा है वो तो हमें देना ही पड़ेगा, यानी उतना कैश हमारे पास से जाएगा, इसीलिए कैश अकाउंट को हम क्रेडिट कर देंगे। तो कितना पैसा अभी हमें देना होगा, तो सात हज़ार में से पाँच हज़ार पाँच सौ को माइनस कर दो, कितना आएगा, जीरो जीरो, दस में से पाँच गया तो पाँच, और छः में से पाँच गया तो एक, यानी कि एक हज़ार पाँच सौ रुपये अभी भी हमें देने पड़ेंगे, ठीक है, जो हमने दे दिया। समझ पा रहे हो कि नहीं? ये हम पहले हमने एडवांस में दिया था और ये हमने अभी दे दिया, यानी सब कुछ यहाँ पे सेटल हो चुका है। अब चलो इसका नरेशन हम लिख देंगे, तो क्या लिखेंगे कि बिंग गुड्स परचेज्ड, या फिर ऐसे लिखो बिंग, चलो ऐसे ही लिख देते हैं गुड्स परचेज, हमने गुड्स परचेज ही किया ना, तो एंड बैलेंस अमाउंट पेड, यानी जो भी बैलेंस अमाउंट था वो हमने पे कर दिया, ठीक। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला ट्रांजैक्शन देख लेते हैं स्टूडेंट्स। यहाँ पे देखिएगा ट्वेंटी सेवन को क्या हुआ कि bought goods from Shekhar on two months credit for rupees seven thousand at twenty percent trade discount with instruction to send them to Sagar. यानी कि हमने क्या किया ना, हमने गुड्स को परचेज किया, राइट, लेकिन वहाँ पे उन्होंने एक इंस्ट्रक्शन दिया कि हमें क्या करना है कि जो गुड्स हम लोग परचेज कर रहे हैं उसे हमें सागर को क्या करना होगा, बेचना होगा, यानी उनको देना होगा, ठीक है। तो इसकी एंट्री कैसे होगी, तो जैसे हम लोग नॉर्मली गुड्स परचेज की एंट्री करते हैं ना, सेम तरीके से करना है, बस यहाँ पे थोड़ा सा ऐसे बहुत सारा लिख दिया है आपको कंफ्यूज करने के लिए, तो आप कंफ्यूज मत होइएगा। देखो गुड्स हमने खरीदा है, हमारी मर्जी चाहे हम जिसको भी दे, उसकी एंट्री थोड़े ना इधर करके दिखानी है। अगर आप गुड्स परचेज कर रहे हो तो जैसे आप परचेज गुड्स की नॉर्मल एंट्री करते हो ना, वैसे ही आपको करना है, ठीक है। तो देखो परचेज अकाउंट को यहाँ पे हम लोग डेबिट दे देंगे, और ये गुड्स हम लोग कैसे परचेस कर रहे हैं, क्रेडिट पे खरीद रहे हैं, किसके पास से खरीद रहे हैं, शेखर के पास से ना, तो शेखर के अकाउंट को हम लोग यहाँ पे क्रेडिट दे देंगे, क्योंकि वो हमारे लिए क्या हो जाएगा, क्रेडिटर हो जाएगा, क्रेडिटर यानी लाइबिलिटी, लाइबिलिटी बढ़े तो कर दो क्रेडिट, यानी शेखर के अकाउंट को हम लोग कर देंगे क्रेडिट, ठीक है। चलो देखते हैं सत्ताईस तारीख का एंट्री, यहाँ पे हम लिखेंगे ट्वेंटी सेवन और फिर आएगा क्या, बताया था ना अभी, हाँ, purchase account debit to Shekhar's account. Amount कितना आएगा, तो देखिएगा यहाँ पे ट्रेड डिस्काउंट भी बताया गया है। तो गुड्स का प्राइस है आपका सात हज़ार, है ना, जिसके ऊपर ट्वेंटी परसेंट का ट्रेड डिस्काउंट हमें मिल रहा है। तो मैंने आपको क्या बताया है कि हमें क्या करना होता है, ओरिजिनल प्राइस में से ट्रेड डिस्काउंट माइनस करके अमाउंट लिखना होता है। तो चलो इसका बीस परसेंट निकालते हैं। तो इसका बीस परसेंट कितना आएगा बच्चों, जीरो जीरो गया, ये वाले जीरो से ये वाला जीरो, सेवन टू से क्या होता है फोर्टीन, यानी कि फोर्टीन हंड्रेड। चलो आप सेवन थाउजेंड में से इसको माइनस करो, अगर मैं सेवन थाउजेंड में से फोर्टीन हंड्रेड को माइनस कर दूँ तो आंसर कितना आएगा, यहाँ पे छः, यहाँ पर पाँच, यानी कि पाँच हज़ार छः सौ, ठीक है।
मतलब पाँच हज़ार छः सौ में हमें वो गुड्स मिलेगा, ठीक। चलो इसका नरेशन लिख देते हैं। क्या लिखेंगे कि being purchased goods, purchase goods on credit, ठीक है ना, क्रेडिट पे हमने गुड्स को परचेज किया, राइट, यस। तो ये भी हमने कंप्लीट कर लिया। फिर उसके बाद से यहाँ पे लास्ट वाला ट्रांजैक्शन देख लीजिएगा, इसमें क्या दिया है कि 28 तारीख को send to Sagar outward invoice for goods supplied by Shekhar at, at the at list price less 10% trade discount. Yes, अब देखो ये जो है ना ये ऊपर वाले से ही रिलेटेड है। तो यहाँ पे हुआ क्या बताती हूँ आपको। देखो जो हमने ये गुड्स खरीदा था ना शेखर के पास से, वो गुड्स हमने बेच दिया। किसको बेचा? तो सागर को बेचा, ठीक है। मतलब सागर को हम वो गुड्स अपना खरीदा हुआ सामान हम उसको बेच रहे हैं, ठीक है। और देखो वहाँ पे क्या लिखा हुआ है, अ, कि ये जो गुड्स हम बेच रहे हैं ना तो वो कैसे है, वो, अ, लिस्ट प्राइस हमें यहाँ पे कंसिडर करना है। लिस्ट प्राइस का मतलब क्या हुआ, वो गुड्स का जो एक्चुअल में प्राइस था ना वो हमें यहाँ पर लेना है, ठीक है। ये नहीं लेना, ये तो ट्रेड डिस्काउंट माइनस करके है, ठीक है। तो कौन सा वाला प्राइस लेंगे, तो ऊपर देखो कितना प्राइस दिया गया गुड्स का, 7000 दिया ना, तो हम यहाँ पे 7000 ही कंसिडर करेंगे, ठीक है। और देखो यहाँ पे एक और बात इन्होंने दी गई है, और 10% का ट्रेड डिस्काउंट भी है, यानी हम क्या करेंगे सेवन हंड्रेड, सेवन थाउजेंड के ऊपर 10% का ट्रेड डिस्काउंट निकालेंगे, फिर उसमें से माइनस करके जो भी अमाउंट आएगा वो हम यहाँ पर लिखेंगे, ठीक है। चलो देखो इसकी एंट्री क्या होगी, ये तो सिंपल है ना, अगर आप गुड्स किसी को बेचते हो तो सेल्स अकाउंट को आपको क्रेडिट करना है और जिसको आप बेच रहे हैं उसका नाम आएगा, क्योंकि क्रेडिट पे बेच रहे हैं ना इसके लिए, ठीक है। तो यहाँ पे सागर के अकाउंट को हम लोग डेबिट कर देंगे। चलो देखते हैं, यहाँ पे लिखेंगे 28 तारीख और क्या आएगा, Sagar's account debit to sales account, ठीक है। इसका अमाउंट कितना आएगा, तो देखिएगा इन्होंने यहाँ पे लिस्ट प्राइस बोला है ना, तो हम लोग लिस्ट प्राइस को ही कंसिडर करेंगे। तो ऊपर वाला ट्रांजैक्शन देखो, उसमें लिस्ट प्राइस कितना दिया है, 7000 दिया है ना, तो ये 7000 को हम लोग कंसिडर करेंगे, ठीक है। अभी इसके ऊपर हम उसको क्या दे रहे हैं, 10% का ट्रेड डिस्काउंट दे रहे हैं, तो ट्रेड डिस्काउंट को हमें यहाँ पे माइनस करना ही पड़ेगा, ठीक है। तो इसका 10% क्या हो जाएगा, 700। चलो अब इसमें से इसको माइनस करो, अगर मैं 7000 में से 700 को माइनस करूँ तो आंसर कितना आएगा, यहाँ पे तीन, छः हज़ार तीन सौ, ठीक है। तो हम इधर क्या लिखेंगे स्टूडेंट्स, 6300, और यहाँ पर भी कितना आएगा, 6300। समझाना कैसे आया, समझ में आ रही है बात मेरी? चलिए अच्छी बात है अगर आप समझ गए तो। अब इसका हम नरेशन लिख देते हैं, तो क्या लिखेंगे, being sold goods ऑन क्रेडिट, ठीक है, हमने क्रेडिट पे गुड्स को बेचा, राइट। यहाँ पे आ जाएगा 6300। तो हमने सारी एंट्रीज लगभग तो कंप्लीट कर ही ली है। यस, जो भी ट्रांजैक्शंस दिए गए थे सभी के लिए हमने एंट्रीज कर ली है, आप देख सकते हो। अब एक काम करते हैं, इसका पहले तो टोटल कर देते हैं, फिर इसके आगे क्या करना है मैं आपको समझाती हूँ, पहले टोटल करने दो। देखिए बच्चों, जब भी हमने इसका टोटल किया तो कितना आया, two lakh twenty one thousand three hundred, ठीक है। दोनों ही कॉलम्स में हमने ये अमाउंट लिख दिया है, आप लोग देख सकते हैं। तो यहाँ पर हमने ये जर्नल एंट्रीज तो कंप्लीट कर ली। अब हमें क्या करना होगा, तो लेजर अकाउंट्स बनाना होगा, क्योंकि यहाँ पर क्या बोला था, जर्नलाइज भी करो, यानी कि जर्नल एंट्रीज भी पास करो और लेजर भी बनाओ, ठीक है। तो कौन-कौन से लेजर अकाउंट्स हमें बनाने पड़ेंगे ये हमें कैसे पता चलेगा, तो ये जो जर्नल एंट्रीज हमने की है ना, इसकी हेल्प से हमें पता चलेगा कि कौन-कौन से अकाउंट्स हमें बनाने हैं, ठीक है। तो अगर आप लोगों ने अपनी नोटबुक में इसको नहीं लिखा है तो प्लीज़ आप लोग इसको लिख लो, क्योंकि जब मैं आपको, अ, लेजर में पोस्टिंग करवाऊंगी ना तो वहाँ पे इसकी ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि इसी को देख करके हम लोग लेजर में पोस्टिंग करने वाले हैं। तो जिन्होंने भी नहीं लिखा है इसको लिख लीजिए। और कौन-कौन से अकाउंट्स बनाने हैं चलो एक बार आपको उसके बारे में समझा देती हूँ। तो देखिएगा यहाँ पे जितने भी अकाउंट्स आपको दिखाई दे रहे हैं ना, सबके लिए हमें लेजर अकाउंट बनाना होगा। जैसे कि stock of goods account, cash account, Kedar's loan, capital account, Mohan's account, फिर stationery account, advertisement account, goods distributed as free sample, उसके बाद से क्या है परचेज अकाउंट, ठीक है, फिर मिस्टर देव्स अकाउंट, ये भी हमें बनाना पड़ेगा। और क्या बनाना पड़ेगा, तो और परचेज अकाउंट, ठीक है, शेखर्स अकाउंट, सागर्स अकाउंट, यानी ये सारे अकाउंट्स हमको प्रिपेयर करने पड़ेंगे, ठीक है। तो आप लोग एक काम करो, पहले इसको लिख लो, फिर उसके बाद मैं आपको बताती हूँ कि लेजर हमें कैसे करना है। चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं और लेजर अकाउंट्स हम लोग बनाते हैं। तो कौन-कौन से लेजर यहाँ पर बनेंगे, तो देखिए यहाँ पे मैंने सारे ही अकाउंट्स बनाए हुए हैं जो भी नेसेसरी अकाउंट्स थे, ठीक है। अच्छा, मुझे कैसे पता चला कि यही सारे अकाउंट्स आएंगे, तो देखो मैंने आपको क्या बताया था कि जर्नल में जितने भी अकाउंट्स रहेंगे सारे के सारे आपको अकाउंट्स बनाने पड़ेंगे। जैसे कि स्टॉक ऑफ गुड्स अकाउंट था ना जर्नल, तो इसके लिए हमने इधर ये वाला अकाउंट बनाया। फिर उसके बाद कैश अकाउंट, तीसरा केदार्स लोन अकाउंट, चौथा कैपिटल अकाउंट, ठीक है, मोहन्स अकाउंट, स्टेशनरी अकाउंट, फिर यहाँ पे आएगा एडवर्टाइजमेंट अकाउंट, फिर goods distributed as free sample account, उसके बाद से mister Dev's account, purchases account, Shekhar's account, Sagar's account और लास्ट में आएगा सेल्स अकाउंट, ठीक है। तो जो भी अकाउंट्स बनाने थे हमने बना लिए हैं। और ये देखिए फॉर्मेट कुछ ऐसा ही होता है लेजर का, आप जानते ही हैं। बीच से इसको डिवाइड करने का, एक साइड डेबिट, एक मतलब दूसरे साइड में क्रेडिट लिखने का, ठीक है। इधर क्या आता है, डेट पर्टिकुलर, जेएफ और अमाउंट, राइट। फिर से डेट पर्टिकुलर, जेएफ और अमाउंट, ओके। तो हर एक अकाउंट में आपको यही काम करना है। देखो मैंने यहाँ पे हर जगह पर्टिकुलर डेट वगैरह लिखा नहीं है, लेकिन आप लोग अपनी नोटबुक में लिख लीजिएगा, क्योंकि अगर मैं ये सारी चीज़ें हर एक अकाउंट में लिखूँ ना तो फिर ये पूरा बोर्ड भर जाएगा, आप नहीं समझ पाएंगे, ठीक है। मतलब पूरा यहाँ पे नहीं आ पाएगा। इसके लिए मैंने क्या किया है, एक ही बार ये लिखा है और बाकी आप लोग जब भी नोटबुक में लिखना ना तो लिख लेना, ठीक है। तो चलो अभी स्टार्ट करते हैं पोस्टिंग करना, सब लोग रेडी हो ना? ओके, तो चलो देखते हैं स्टूडेंट्स, आप लोग जर्नल एंट्री देखते जाइएगा, नोटबुक में लिखा है ना आप लोगों ने, तो उसको देखते जाओ और यहाँ पे पोस्टिंग करते जाओ, ठीक है। तो देखिएगा एक तारीख का एंट्री क्या दिया है कि stock of goods account debit, यानी कि यहाँ पे मतलब कौन कौन से अकाउंट्स आए हैं, तो स्टॉक ऑफ गुड्स आया है, कैश अकाउंट आया है, फिर केदार्स लोन अकाउंट आया है, और क्या आया है, और चौथा वाला कैपिटल अकाउंट आया है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग स्टॉक ऑफ गुड्स अकाउंट करते हैं, है ना। इसके लिए क्या करना होगा, स्टॉक ऑफ गुड्स अकाउंट में हमें जाना होगा, कौन से साइड, तो देखिएगा स्टॉक ऑफ गुड्स अकाउंट यहाँ पर क्या हुआ है स्टूडेंट्स, डेबिट हुआ है ना, तो आपको डेबिट साइड में जाना है और जा करके पहले तो डेट डालिएगा, ठीक है। अ, यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, 2019 फेब 1, ठीक। और यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, तो ध्यान से समझिएगा मेरी बातों को, सुनिए एकदम ध्यान से। यहाँ पर ये जो स्टॉक ऑफ गुड्स अकाउंट है ना, इसका अमाउंट कितना दिया है बच्चों, बीस हजार दिया गया है, ठीक है। और इसके साथ कौन-कौन से ऐसे अकाउंट्स हैं जो हुए हैं क्रेडिट, तो पहला तो केदार का लोन अकाउंट यहाँ पे क्रेडिट हुआ है, दूसरा कैपिटल अकाउंट क्रेडिट हुआ है, ठीक है। और देखो केदार लोन अकाउंट में कितना अमाउंट है, पचास हजार है, ध्यान से देखते जाओ, मैं बोल रही हूँ ना, आप देखिए अपनी नोटबुक में, ठीक है। और जो कैपिटल अकाउंट है ना वो कितना है, एक लाख चालीस हजार, बराबर। तो क्या हम दोनों को लिखेंगे, तो ऐसी गलती मत कीजिएगा। क्यों ऐसा, क्योंकि देखो स्टॉक ऑफ गुड्स अकाउंट के सामने कितना अमाउंट है, ओनली ट्वेंटी थाउजेंड, ठीक है। तो देखो जो बिजनेसमैन है, मतलब जो कौन थे, सुनील थे ना शायद से, हाँ सुनील था यहाँ पे शायद से, सुनील, राइट। हम्म, तो सुनील ने जब ये बिजनेस स्टार्ट किया तो वो गुड्स लेकर के आए, ठीक है। कितने का गुड्स लेकर के आए थे, बीस हजार का गुड्स लेकर के आए थे, ठीक है। तो वो जो बीस हजार का गुड्स लेकर के आए वो बिजनेस के ऊपर क्या हो जाएगा, कैपिटल ही हो जाएगा, ठीक है। तो इसीलिए हम लोग यहाँ पर जब भी रिकॉर्डिंग करेंगे ना, मतलब इसमें जब भी पोस्टिंग करेंगे तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, to capital account, okay. Kedar का लोन अकाउंट मत लिखिएगा क्योंकि वो कैपिटल में ही कंसिडर किया जाएगा, क्या, स्टॉक ऑफ गुड्स अकाउंट, ठीक है। समझ पा रहे हो कि नहीं। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे स्टूडेंट्स, टू कैपिटल अकाउंट। और फिर यहाँ पे अमाउंट कितना आएगा, तो कैपिटल का अमाउंट वैसे तो यहाँ पे एक लाख चालीस हजार है, लेकिन आपको एक लाख चालीस हजार नहीं लिखना है। इसमें से स्टॉक ऑफ गुड्स कितना है, तो ओनली बीस हजार। इसके लिए हम लोग यहाँ पे अमाउंट कितना लिखेंगे, ट्वेंटी थाउजेंड ही लिखेंगे, ठीक है। आई होप कि आपको मेरी बातें समझ में आई रहेंगी, मैं आपको क्या बताना चाहती हूँ। तो चलो फिर लिख दो, क्या लिखेंगे यहाँ पर, टू कैपिटल अकाउंट, अमाउंट कितना आएगा बच्चों? बीस हजार, ठीक है, यस। फिर आगे बढ़ चलते हैं। अगला यहाँ पे अकाउंट कौन सा है? कैश अकाउंट। तो कैश अकाउंट ये लीजिए हमने बनाया हुआ है। इसके डेबिट में जाओगे या फिर क्रेडिट में जाओगे? तो देखो कहाँ हमें जाना पड़ेगा, डेबिट में जाना पड़ेगा, क्योंकि कैश अकाउंट क्या हुआ है, डेबिट हुआ है। तो देखिए कैश अकाउंट के डेबिट साइड में आइएगा और यहाँ पे पहले तो आप लोग डेट डालिए 2019 फैब 1, ठीक है। अब बताइए हम लोग यहाँ पे किसको किसको और लिखेंगे, तो सुनिए एकदम ध्यान से। ये जो कैश अकाउंट है ना, जैसे कि ये कैश अकाउंट में क्या बताया गया है कि जब भी सुनील ने अपना बिजनेस स्टार्ट किया ना, तो वो कैश कितना लेकर के आया अपने बिजनेस के अंदर, वन लाख सेवेंटी थाउजेंड, ठीक है। जिसमें से वो जो कैश लेकर के आया ना एक लाख सत्तर हजार, तो ये जो कैश है ना इसके अंदर क्या क्या है, तो पहला तो उन्होंने क्या किया था, उन्होंने केदार से पचास हज़ार रुपये लोन लिया था, ठीक है। पचास हज़ार रुपये उन्होंने केदार से लोन लिया, राइट। और तो इसको माइनस करो पहले, तो माइनस करेंगे तो कितना आएगा, ये ये फिर ज़ीरो, सात में से पाँच गया तो दो, और यहाँ पे एक लाख बीस हज़ार, ठीक है। तो देखो पचास हज़ार हमने ये केदार के लोन में डाल दिया, और ये जो एक लाख बीस हज़ार है ना, ये मतलब कहाँ पे जाएगा, तो ये कैपिटल अकाउंट में जाएगा, ठीक है। देखो जैसे बिजनेसमैन अगर बिजनेस में पैसा लगाता है तो उसे हम लोग किस नाम से जानते हैं, कैपिटल के नाम से जानते हैं, ये बात तो सही है ना। तो यहाँ पर देखिएगा इन्होंने एक लाख सत्तर हज़ार रुपये बिजनेस में लगाया तो सही, लेकिन उसमें से पूरा कैपिटल में नहीं जाएगा। क्यों? क्योंकि पचास हज़ार रुपये उन्होंने अपने दोस्त केदार से क्या लिया है, लोन लिया है, ठीक है। तो इसके लिए हम लोग ये जो पचास हज़ार है ना, वो केदार के लोन अकाउंट में, मतलब यहाँ पे जब भी लिखेंगे तो केदार के लोन अकाउंट में कितना अमाउंट लिखेंगे, पचास हज़ार, जो यहाँ पे दिया भी था, ठीक है, एंट्री में। और बाकी का जो बचा हुआ पैसा है ना वो किस में जाएगा, तो वो जाएगा कैपिटल अकाउंट में, ठीक है। आप बोलेंगे कि कैपिटल तो यहाँ पे एक लाख चालीस हज़ार है, लेकिन सुनो तो मेरी बातों को ध्यान से। देखो ये जो है ना कैश अकाउंट, इसके सामने जो अमाउंट है ना वो मतलब पूरा मिला करके उतना ही होना चाहिए। तो वो कितना है, एक लाख सत्तर है ना, तो ये पचास और ये एक लाख बीस, तभी तो मिला करके एक लाख सत्तर हज़ार होगा, ठीक है। तो इसीलिए हमें अमाउंट जब भी लिखना है ना तो ध्यान से सोच करके समझ करके अच्छे से लिखना है, ठीक है। अच्छा वो जो बीस हज़ार है वो कहाँ गया, तो देखो ये जो स्टॉक ऑफ गुड्स अकाउंट है वो उसमें चला गया, ओके। तो चलो फिर यहाँ पे लिखते हैं, क्या लिखें, क्या लिखेंगे देखिएगा, टू केदार्स लोन अकाउंट, कितना अमाउंट आएगा, पचास हजार। फिर यहाँ पे क्या लिखेंगे, टू कैपिटल अकाउंट, कैपिटल में कितना जाएगा, अगर पचास हजार इसमें गया तो कैपिटल में कितना जाएगा, कैपिटल में जाएगा एक लाख बीस हजार, है ना, यस। तो ये लीजिए हमने ये भी काम कंप्लीट कर लिया। आगे बढ़ा जाए, अगला यहाँ पे कौन सा अकाउंट है, केदार्स लोन अकाउंट। चलो केदार्स लोन अकाउंट में चलते हैं। डेबिट में जाएंगे कि क्रेडिट में जाएंगे, तो यहाँ पे केदार का लोन अकाउंट क्या हुआ है, क्रेडिट हुआ है, तो आपको क्रेडिट साइड में जाना है और यहाँ पर आकर के डेट डाल दीजिएगा 2019, है ना, फैब वन।
क्या लिखोगे बताओ? तो आपको ये देखना है कि केदार लोन मतलब केदार लोन अकाउंट के साथ कौन सा ऐसा अकाउंट है जो हुआ है डेबिट। तो बताइए कौन कौन से अकाउंट्स यहाँ पे डेबिट हुए हैं स्टूडेंट्स। तो पहला तो यहाँ पे आपका जो कहाँ गया, रुको एक minute, yes, stock of goods account debit हुआ है और यहाँ पे कैश अकाउंट भी डेबिट हुआ है। तो कौन सा अमाउंट मतलब किसको हम लिखेंगे, स्टॉक ऑफ गुड्स अकाउंट को लिखेंगे या फिर कैश अकाउंट को लिखेंगे? तो सोचिए ज़रा, आप लोग थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे ना आपको समझ में आएगा। बताइए क्या लिखना होगा? तो कैश को ही हम लोग लिखेंगे। क्यों? क्योंकि देखो बिजनेसमैन ने जब भी बिजनेस में कैश लगाया तो जितना भी वो कैश लगा रहे उसमें से पचास हज़ार रुपये उन्होंने केदार से लोन लिया, ठीक है। तो केदार का लोन जो है वो कैश के अंदर ही आएगा, वो गुड्स से उसका कुछ भी लेना देना नहीं है। इसके लिए हम लोग यहाँ पे क्या लिखेंगे स्टूडेंट्स, यहाँ पे कैश अकाउंट ही लिखेंगे, ठीक है। तो चलो लिख देते हैं, क्या लिखेंगे बताइए, बाय कैश अकाउंट। देखो अमाउंट के डिफरेंट होने की वजह से कितना डिफरेंस आ रहा है, ठीक है। तो अच्छे से जो मैं आपको समझा रही हूँ ना सुनो और फिर अपने नोटबुक में लिखोगे ना आपको पता चल जाएगा, ओके। चलो बताओ यहाँ पे अमाउंट कितना आएगा। तो केदार का लोन अकाउंट उसका अमाउंट कितना है पचास हज़ार, इसके लिए यहाँ पर कितना आ जाएगा, पचास हज़ार आ जाएगा, ठीक है। क्लियर समझा? चलो आगे बढ़ चलते हैं। अगला यहाँ पर ट्रांजेक्शन क्या है, ट्रांजेक्शन नहीं, अगला अकाउंट यहाँ पे है कैपिटल अकाउंट, ठीक है। जो यहाँ पर क्या हुआ है स्टूडेंट्स देखिएगा, क्रेडिट हुआ है, राइट, यस क्रेडिट हुआ है ना। तो आपको क्या करना है, कैपिटल अकाउंट में क्रेडिट साइड में जाना है। कौन सा साइड, यहाँ पर क्रेडिट साइड, ठीक है। और यहाँ पे डेट डालिएगा 2019 फैब 1। बताइए अब हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, तो कैपिटल अकाउंट के साथ देखिएगा कौन कौन से ऐसे अकाउंट्स हैं जो हुए हैं, क्या हुए हैं, डेबिट हुए हैं। तो कौन कौन सा अकाउंट्स है, पहला तो स्टॉक ऑफ गुड्स अकाउंट और दूसरा क्या है, कैश अकाउंट, है ना। तो दोनों ही हमें यहाँ पे लिखना पड़ेगा। तो कैसे लिखेंगे देखिएगा, यहाँ पे हम लिखेंगे बाय, पहले ये लिख दो स्टॉक ऑफ गुड्स अकाउंट, ठीक है। इसका अमाउंट हम कितना लिखेंगे, तो स्टॉक ऑफ गुड्स अकाउंट का अमाउंट कितना है, बीस हज़ार है, तो यहाँ पे हम लिख देंगे बीस हज़ार, है ना। कैपिटल में यही तो इंक्लूडेड था। देखो टोटल कैपिटल कितना है स्टूडेंट्स, एक लाख चालीस हज़ार, ठीक है, जिसमें से बीस हज़ार क्या हो जाएगा, स्टॉक ऑफ गुड्स का अमाउंट, राइट, और एक लाख बीस हज़ार क्या होगा, वो कैश होगा। तो इसके लिए हम यहाँ पे स्टॉक ऑफ गुड्स लिखेंगे, फिर से एक तारीख को यहाँ पे क्या लिखेंगे, बाई कैश अकाउंट। यहाँ पे अमाउंट कितना आएगा, वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड। समझा ना आपको वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड क्यों आएगा, क्योंकि कैपिटल का टोटल अमाउंट कितना है, एक लाख चालीस हज़ार है ना, तो उससे ज़्यादा नहीं हो सकता। देखो इन दोनों को जोड़ करके एक लाख चालीस ही आना चाहिए, जो यहाँ पे आ गया है, राइट, यस। तो ये आ, मतलब ये भी हमने कर लिया। चलो अब आगे बढ़ चलते हैं। अगला यहाँ पे ट्रांजेक्शन देखिएगा बच्चों, पाँच तारीख का। इसमें क्या दिया है कि Mohan account debit to cash account. यहाँ पे दो अकाउंट्स आए हैं, एक तो मोहन और दूसरा कौन, कैश अकाउंट, ठीक है। तो पहले हम लोग मोहन अकाउंट का कर लेते हैं। मोहन अकाउंट कहाँ पे बनाया है, देखो यहाँ पे बनाया है। मोहन अकाउंट क्या हुआ है, डेबिट हुआ है ना, तो आपको डेबिट साइड में जाना है मोहन के अकाउंट के, और फिर यहाँ पे डेट डालिएगा क्या लिखेंगे बताइए? 2019 फरवरी, कितना फैब है? पाँच, पाँच फरवरी है, ठीक है। अब आपको ये देखना है कि मोहन अकाउंट के साथ कौन सा ऐसा अकाउंट है जो हुआ है क्रेडिट। तो बताइए बच्चों कौन सा ऐसा अकाउंट है जो यहाँ पे क्रेडिट हुआ है? तो कैश अकाउंट क्रेडिट हुआ है ना, तो यहाँ पर हम आएँगे और लिख देंगे cash account to cash account, ठीक है। ऐसे करके क्या लिखेंगे? टू कैश अकाउंट, और इसका अमाउंट कितना है? 5500। तो इसके लिए हमने यहाँ पे 5500 लिख दिया, ठीक है। और देखिएगा यहाँ पे दूसरा अकाउंट कौन सा था? कैश अकाउंट था ना, तो कैश अकाउंट में आ जाइएगा, डेबिट की क्रेडिट, तो आपको जाना है क्रेडिट साइड में, क्योंकि देखो कैश अकाउंट यहाँ पे क्या हुआ है? क्रेडिट हुआ है, तो क्रेडिट साइड में आइए, यहाँ पे डेट डालिए 2019 फैब 5, ठीक। क्या लिखेंगे स्टूडेंट्स? तो यहाँ पे हम लिखेंगे बाय, बताइए कैश के साथ कौन सा ऐसा अकाउंट है जो हुआ है डेबिट, तो कौन सा अकाउंट है वो? मोहन्स अकाउंट। इसके लिए हम इधर क्या लिखेंगे? टू मोहन्स अकाउंट। अमाउंट कितना है? 5500। ये लीजिए मैंने यहाँ पर लिख दिया 5500, ठीक है, क्लियर। आगे चलते हैं, अगला ट्रांजैक्शन देखिएगा, stationery account debit to cash account. तो यहाँ पे स्टेशनरी अकाउंट क्या हुआ है? डेबिट हुआ है ना, तो स्टेशनरी अकाउंट के डेबिट साइड में जाओ और ये कितने तारीख का है? 9 तारीख का है, तो यहाँ पे डेट डालो पहले 2019 फैब 9, ठीक। आपको ये देखना है कि स्टेशनरी अकाउंट के साथ कौन सा ऐसा अकाउंट है जो हुआ है क्रेडिट, तो कैश अकाउंट यहाँ पे हुआ है क्रेडिट, तो हम इधर क्या लिखेंगे स्टूडेंट्स? टू कैश अकाउंट। और इसका अमाउंट कितना आएगा तो देख लीजिए, अमाउंट मैं आपको बता देती हूँ, इसका अमाउंट आ जाएगा 4500। ठीक है। फिर उसके बाद देखिएगा अगला यहाँ पे इसी में दूसरा अकाउंट कौन सा है? कैश अकाउंट है ना, तो आपको कैश अकाउंट में जाना है, यहाँ पे जाकर के 9 तारीख डालिएगा। आपको ये बताना है, मतलब बताइए देख करके कि कैश अकाउंट के साथ कौन सा ऐसा अकाउंट है जो हुआ है डेबिट, स्टेशनरी अकाउंट, तो इसके लिए हम इधर क्या लिखेंगे? बाय स्टेशनरी अकाउंट। अमाउंट कितना आएगा? 4500। तो ये लीजिए मैंने इधर 4500 लिख दिया, ठीक है। अगला ट्रांजैक्शन यहाँ पे देख लीजिएगा, मतलब अगला एंट्री देख लीजिएगा, advertisement account debit to goods distributed as free sample account. तो यहाँ पे दो अकाउंट्स आए हैं, पहला एडवर्टाइजमेंट, दूसरा goods distributed as free sample account. तो पहले हम लोग एडवर्टाइजमेंट का कर लेते हैं, ये रहा एडवर्टाइजमेंट अकाउंट है ना, जो यहाँ पर क्या हुआ है स्टूडेंट्स, डेबिट हुआ है, तो आपको डेबिट में जाना है और फिर यहाँ पे डेट डालिएगा 12 तारीख का, यहाँ पे लिखेंगे 2019 12 तारीख फैब 12, राइट। और हम क्या लिखेंगे, तो एडवर्टाइजमेंट के साथ कौन सा ऐसा अकाउंट है जो हुआ है क्रेडिट, तो goods distributed as free sample account हुआ है क्रेडिट, तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे students, to goods distributed as free sample account. Goods, ये जी है, समझ जाइएगा, distributed as free sample account, ठीक है। इसका अमाउंट हम कितना लिखेंगे, तो देखिए अमाउंट यहाँ पे दिया गया है कितना, 2000, तो यहाँ पर हम लोग लिख देंगे स्टूडेंट्स 2000, ठीक। फिर दूसरा अकाउंट यहाँ पे कौन सा है, goods distributed as free sample account, तो हम इसके क्रेडिट में जाएँगे ना, क्यों, क्योंकि ये यहाँ पे क्या हुआ है स्टूडेंट्स, क्रेडिट हुआ है, राइट। तो यहाँ पे क्रेडिट साइड में जाएँगे और फिर हम क्या लिखेंगे, डेट डालेंगे पहले तो 2019, ठीक है, और फैब 12। देखो आपके टीचर्स ऐसे भी करवाते होंगे, जैसे कि, अ, इसका ये वाला इफेक्ट कहाँ गया, डेबिट में गया, तो फिर इसी को हम लोग मतलब जब भी ये वाले अकाउंट में जाएँगे ना तो क्रेडिट में हम लिखेंगे, यानी कि क्रॉस वाला, ठीक है। तो वैसे भी आप समझ करके कर सकते हो, बाकी जैसे मैं आपको बता रही हूँ ना जर्नल एंट्री देखो और फिर करते जाओ तो वो भी इजी पड़ेगा, ठीक है। आपको जो आसान लगे आप लोग वैसे कर सकते हो, वैसे जर्नल वाला ही काफ़ी आसान होता है, है ना, इसमें देखते जाओ और फिर करते जाओ, ठीक है, तो वो आपकी मर्जी है। चलो देखते हैं क्या लिखेंगे। देखिएगा ये जो goods distributed as free sample account है ना, इसके साथ कौन सा ऐसा अकाउंट है जो हुआ है डेबिट, एडवर्टाइजमेंट अकाउंट हुआ है डेबिट, तो हम इधर क्या लिखेंगे, बाय एडवर्टाइजमेंट अकाउंट, एडवर्टाइजमेंट अकाउंट। चलो इधर ही लिख देते हैं। बोलो इसका अमाउंट कितना था, 2000, तो यहाँ पर मैंने लिख दिया स्टूडेंट्स 2000। ओके क्लियर है। तो ये वाला एंट्री के लिए भी हमने पोस्टिंग कर लिया है। आगे बढ़ चलते हैं। अगला यहाँ पे देखिएगा 17 तारीख को क्या दिया है कि mister Dev account debit to cash account. तो यहाँ पे दो अकाउंट्स आए हैं, मिस्टर देव और, अ, कौन आया है, कैश अकाउंट, ठीक है। तो मिस्टर देव अकाउंट ये देखिए मैंने बनाया है, जो यहाँ पे क्या हुआ है डेबिट हुए ना, तो आपको डेबिट साइड में जाना है और जा करके यहाँ पे डेट डालिएगा 2019 और कितना फैब है 17, तो यहाँ पे हम लिखेंगे 17, ठीक। और इधर क्या आएगा, तो देखिएगा मिस्टर देव के अकाउंट के साथ कौन सा अकाउंट है जो क्रेडिट हुआ है, तो कैश अकाउंट क्रेडिट हुआ है, तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, टू कैश अकाउंट, ओके। और इसका अमाउंट कितना आ जाएगा, तो देखो यहाँ पे लिखा हुआ है 400, तो हम इधर लिख देंगे स्टूडेंट्स 400, ठीक है। और दूसरा यहाँ पे कौन सा अकाउंट है, कैश अकाउंट है ना, तो कैश अकाउंट में आ जाइए क्रेडिट साइड में, क्योंकि वो क्रेडिट हुआ है, या फिर ऐसे समझो ये डेबिट में, तो इसका दूसरा इफेक्ट यहाँ पे क्रेडिट में आएगा। दो इफेक्ट होते हैं, एक डेबिट दूसरा क्रेडिट, तो ये डेबिट गया तो इधर मतलब ये क्रेडिट में आएगा, ठीक है। यहाँ पे डालिएगा 17 तारीख और हम क्या लिखेंगे, बाय, बताइए क्या लिखेंगे, तो कैश अकाउंट के साथ कौन सा ऐसा अकाउंट है जो हुआ है डेबिट, मिस्टर देव्स अकाउंट ना, तो इसके लिए हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, बाय मिस्टर देव्स अकाउंट, अमाउंट कितना आएगा? 400। तो यहाँ पर हमने लिख दिया स्टूडेंट्स 400। क्लियर? आगे बढ़े, चलो आगे चलते हैं। 24 तारीख को देख लीजिएगा यहाँ पे कौन कौन से अकाउंट्स हैं, purchase account, Mohan's account, cash account, ठीक है, तीन अकाउंट्स हैं। तो चलो पहले परचेस अकाउंट का कर लेते हैं। तो परचेस अकाउंट यहाँ पे क्या हुआ है स्टूडेंट्स, डेबिट हुआ है ना, तो परचेस अकाउंट में आ जाइए और डेबिट साइड में, क्योंकि वो डेबिट हुआ है। यहाँ पे डेट डालिएगा 2019 और कितना फैब है, देखो वहाँ पे लिखा होगा 24, तो यहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे, 24 लिखेंगे, ठीक है। अब आपको ये देखना है कि परचेज अकाउंट के साथ कौन-कौन से ऐसे अकाउंट्स हैं जो हुए हैं क्रेडिट। तो कौन से ऐसे अकाउंट्स हैं, देखो मोहन्स अकाउंट और कैश अकाउंट। तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, टू मोहन्स अकाउंट और टू कैश अकाउंट, ठीक है, ऐसे टू मोहन्स अकाउंट और फिर यहाँ पे आ जाएगा 24 तारीख को ही टू कैश अकाउंट। और अमाउंट कितना आएगा बच्चों, तो देखिएगा मोहन के सामने कितना अमाउंट है, 5500, ये लीजिए मैंने लिख दिया। और कैश के सामने कितना है, 1500, और दोनों का मिला करके कितना होना चाहिए, परचेस के सामने देखो कितना अमाउंट है, 7000, तो दोनों मिला करके 7000 हो रहा है क्या, जी हाँ 7000 हो रहा है, ठीक है। तो हमने ये सही किया है, बराबर। अब ये एंट्री देख करके, मतलब ये पोस्टिंग देख करके आपके मन में एक सवाल तो आया ही होगा कि हमने यहाँ पर ऐसे क्यों नहीं किया, कहाँ पर, यहाँ पर, मतलब जो पहला वाला एंट्री था उसमें हमने ऐसा क्यों नहीं किया। जैसे कि स्टॉक ऑफ गुड्स में अगर हमें एंट्री करना था तो उसके साथ जो अकाउंट्स क्रेडिट हुए थे उनके अमाउंट हमने क्यों नहीं लिखे। तो देखो बच्चों, आपको ना अकाउंट मतलब जो अमाउंट है ना उसे मैच करवाना होता है। जैसे यहाँ पर जो परचेज अकाउंट था उसके सामने 7000 था ना, तो इसके लिए देखो इन दोनों को, मतलब इन दोनों को अगर मैंने लिखा तो इन दोनों को जोड़ करके कितना आ रहा है, 7000 आ रहा है, मतलब ये सही है, ठीक है। लेकिन अगर आप क्या करते, यहाँ पर उस तरीके से करते ना, यहाँ पे कैपिटल भी लिखते और फिर क्या लिखते, केदार का लोन अकाउंट भी लिखते, तब पूरा गड़बड़ हो जाता है, क्योंकि वो जो स्टॉक ऑफ गुड्स अकाउंट के सामने अमाउंट है ना फिर वो मैच नहीं कर पाता, ठीक है। इसके लिए हमने इस तरीके से किया। चलो ये तो हमने कर लिया। फिर उसके आगे क्या है, मोहन का अकाउंट है ना, तो मोहन अकाउंट में आप लोग आ जाइएगा, डेबिट की क्रेडिट। तो मोहन का अकाउंट यहाँ पर क्या हुआ है बच्चों, यहाँ पे हुआ है क्रेडिट, तो आपको मोहन के अकाउंट के क्रेडिट साइड में आना है और यहाँ पर आकर के डेट डाल दीजिए 2019, ठीक है, फैब 24। आपको ये देखना है कि मोहन के अकाउंट के साथ कौन सा ऐसा अकाउंट है जो हुआ है डेबिट, तो परचेज अकाउंट हुआ है डेबिट, तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, बाय परचेज अकाउंट, और कौन सा अमाउंट लिखेंगे, आपको क्या लगता है, तो मोहन के अकाउंट के सामने जो अमाउंट है ना, जैसे मोहन के अकाउंट के सामने कितना अमाउंट है 5500, तो यहाँ पर वही वाला अमाउंट आएगा, ठीक है। या फिर यहाँ से समझो, देखो मोहन अकाउंट के सामने कितना अमाउंट है 5500, तो इसके लिए हमने इधर 5500 लिखा, ठीक है, समझे। और यहाँ पे परचेज क्यों लिखा, क्योंकि ये जो मोहन अकाउंट है ये कहाँ पर है, ये परचेज में है, ठीक है, परचेज अकाउंट के डेबिट में है, तो इसको जब हम इधर लाएंगे तो ये क्रेडिट में चला जाएगा मोहन अकाउंट के, ठीक है। चलो आगे चले, यस ये वाला कर देते हैं कैश अकाउंट का। तो देखिएगा यहाँ पे डालेंगे हम लोग 24 तारीख और हम क्या लिखेंगे, बाय परचेज अकाउंट, है ना। अमाउंट कितना आएगा बच्चों, तो देखो कैश के सामने कितना अमाउंट है, 1500, तो यहाँ पर मैंने लिख दिया 1500, ठीक है। समझ में आया कि नहीं? जैसे आप लोग अपने जनरल एंट्री में भी देखो, चलो देखो उसमें देखो क्या लिखा है, अ, मोहन अकाउंट हमने कर दिया, परचेज का भी कर दिया। फिर तीसरा अकाउंट यहाँ पे कौन सा है, कैश अकाउंट, जो क्या हुआ है, क्रेडिट हुआ है। तो कैश अकाउंट के क्रेडिट साइड में आए, हमने ये डेट डाल दिया, ठीक है। अब आपको ये देखना है कि कैश अकाउंट के साथ कौन सा ऐसा अकाउंट है जो हुआ है डेबिट, तो परचेस अकाउंट हुआ है डेबिट, इसके लिए मैंने इधर क्या लिखा है, बाय परचेस अकाउंट, ठीक है। और कितने से ये डेबिट होगा, तो 1500 से। ये मुझे कैसे पता चला, तो देखिएगा जो आपका कैश अकाउंट है ना उसके सामने कितना अमाउंट है, 1500, इसके लिए हमने इधर लिखा 1500, ओके क्लियर। अगला वाला यहाँ पे एंट्री देख लीजिएगा क्या है, purchase account debit to Shekhar's account. यहाँ पे अगेन दो अकाउंट्स आए हैं, परचेस और शेखर्स अकाउंट। तो बताइए, अ, पहले हम लोग परचेस का कर लेते हैं। परचेस के हमें डेबिट में ही जाना पड़ेगा क्योंकि देखो वहाँ पे परचेस अकाउंट क्या हुआ है, डेबिट हुआ है, ठीक है। तो डेबिट साइड में आइए और यहाँ पे डेट डालिएगा, कितना तारीख, 27 तारीख है ना, यस 27 तारीख यहाँ पे आपको डालना है। और फिर क्या लिखोगे, तो इसके साथ कौन सा अकाउंट क्रेडिट हुआ है बच्चों, शेखर्स अकाउंट। तो हम इधर लिखेंगे टू शेखर्स अकाउंट, ठीक है। अमाउंट कितना आएगा देख लीजिए, तो इसका अमाउंट है 5600, तो यहाँ पर हम लोग लिख देंगे बच्चों 5600, बराबर। फिर उसके बाद इसका दूसरा इफेक्ट क्या होगा, ध्यान से देखिएगा। यहाँ पे दूसरा अकाउंट कौन सा है, अ, शेखर्स अकाउंट है ना। तो अब हमें क्या करना है, शेखर के अकाउंट में जाना है, डेबिट की क्रेडिट। तो देखिए शेखर का अकाउंट जो यहाँ पर है वो डेबिट हुआ है कि क्रेडिट हुआ है बच्चों, क्रेडिट हुआ है ना। तो आपको क्या करना है, शेखर अकाउंट के क्रेडिट साइड में जाना है और जाकर के पहले तो यहाँ पे डेट डाल दीजिएगा। तो चलिए डेट डाल देते हैं 2019 फेब 27, ठीक है। अब आपको ये देखना है कि शेखर के अकाउंट के साथ कौन सा ऐसा अकाउंट है जो हुआ है डेबिट, परचेस अकाउंट हुआ है डेबिट। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे बच्चों, बाय परचेस अकाउंट, और अमाउंट कितना आएगा, 5600, ठीक। अगला ट्रांजैक्शन यहाँ पे देख लीजिएगा क्या है, Sagar's account debit to sales account. तो यहाँ पे दो अकाउंट्स आए हैं, सागर्स अकाउंट और सेल्स अकाउंट, ठीक है। तो सागर अकाउंट यहाँ पे क्या हुआ है, डेबिट हुआ है ना। तो सागर अकाउंट के डेबिट साइड में आप लोग आ जाइए और यहाँ पे पहले तो डेट डाल दीजिए 2019 और कितना फैब है, हम्म, 28 है ना, 28 फरवरी, यस। तो क्या लिखेंगे बताइए, देखो सागर अकाउंट के साथ यहाँ पे कौन सा ऐसा अकाउंट है जो हुआ है क्रेडिट, सेल्स अकाउंट ना। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे बच्चों, टू सेल्स अकाउंट। अमाउंट कितना आएगा, 6300, ठीक। फिर दूसरा अकाउंट यहाँ पे कौन सा है, तो सेल्स अकाउंट है, सेल्स अकाउंट के क्रेडिट में जाइएगा क्योंकि यहाँ पे ये क्या हुआ है, क्रेडिट हुआ है, ठीक है। तो क्या लिखेंगे हम, पहले तो डेट डाल देते हैं 2019 और फिर फरवरी 28। क्या लिखेंगे बताइए, बाई, इसके साथ कौन सा अकाउंट डेबिट हुआ है, तो कौन सा, सागर्स अकाउंट। इसके लिए हम इधर क्या लिखेंगे, बाई सागर्स अकाउंट।
ठीक, इसका अमाउंट कितना आएगा बच्चों? तो इसका अमाउंट आ जाएगा कितना? छः हज़ार तीन सौ। ये लीजिए, मैंने यहाँ पर लिख दिया स्टूडेंट्स सिक्स थाउजेंड थ्री हंड्रेड। ठीक है, तो यहाँ पे जितने भी ट्रांजेक्शन्स दिए गए थे, आ, मतलब आ, सबकी हमने जनरल एंट्री भी पास कर दी। इसके अलावा हमने क्या किया यहाँ पे, आ, मतलब हमने यहाँ पे पोस्टिंग भी कर दी है लेजर में। अब हमें क्या करना होगा, एक एक करके सारे अकाउंट्स को क्लोज करना होगा। ठीक है, तो चलिए सब लोग रेडी हैं, चलिए अभी हम लोग ये जो अकाउंट्स है ना इनको हम क्लोज करते हैं। तो अगर मैं इसका टोटल करूँ तो कितना आएगा, देखो इस साइड तो कुछ भी नहीं है, यानी डेबिट बैलेंस ही कितना आ जाएगा बीस हज़ार। तो यहाँ पे हम लोग लिख देते हैं बच्चों बीस हज़ार। ठीक है, ये लीजिए मैंने यहाँ पे लिख दिया बीस हज़ार। ठीक, यहाँ पे बैलेंस कैरी डाउन कितना आएगा तो बीस हज़ार ही आएगा, तो लिख दो। कितना डेट डालेंगे यहाँ पर बताइए। तो हम लोग इधर क्या करते हैं, जो भी मंथ चलता रहता है उसका लास्ट जो दिन होता है वो हम डालते हैं। तो कौन सा महीना है, फरवरी महीना है ना, इसका लास्ट दिन कौन सा होगा, तो फरवरी कितने दिनों का होता है बताइए, और ये 2019 है तो कितने दिनों का हुआ होगा ये 2019, तो ये हुआ होगा 28 डेज का, है ना, क्योंकि वो लीप ईयर थोड़े ना है। तो इसके लिए हम यहाँ पे लिखेंगे फैब 28। ठीक, क्या लिखेंगे, बाय बैलेंस कैरिड डाउन। यहाँ पे बैलेंसिंग फिगर कितना आ गया बीस हज़ार, तो यहाँ पे हम लिख देते हैं स्टूडेंट्स बीस हज़ार। ठीक, यस, कर दूं ऐसे सर्कल। चलो, जब आप ऐसे एग्जाम में करते हैं ना तो पेंसिल से करने का, पेन से नहीं किया करो, ठीक है। और इसका टोटल कितना आया था, बीस हज़ार। ठीक, अब इसे हम क्या करेंगे, अगले महीने के लिए भी ट्रांसफ़र कर दो। चलो, तो फैब के बाद क्या आता है, मार्च आता है ना, तो क्रॉस में हम लोग ट्रांसफ़र करते हैं, आप जानते ही हैं। यहाँ पे डालेंगे मार्च एक, क्या लिखेंगे, टू बैलेंस ब्रॉड डाउन। देखो अमाउंट कितना आएगा, बीस हज़ार। यस, तो ये काम तो हमने कर दिया, मतलब ये वाला जो अकाउंट था इसको हमने क्लोज कर दिया। कौन सा अकाउंट, तो स्टॉक ऑफ गुड्स अकाउंट। ठीक है, अब बारी किसकी है बच्चों, अब बारी है ये कैश अकाउंट की। चलो अब इसको क्लोज करते हैं। यस रुको, ये देखो मिट गया ना लिखने की वजह से, कोई नहीं मैं फिर से लिख दूंगी। यस अब ठीक है, अकाउंट, यस। चलो अब टोटल करते हैं, तो इधर आएगा एक लाख सत्तर, इधर आएगा, इधर तो कम ही आएगा, मतलब इसी अमाउंट को हमें क्या करना पड़ेगा, दोनों साइड में लिखना पड़ेगा, है ना। तो चलो लिख लेते हैं, देरी किस बात की। क्या लिखेंगे, एक लाख सत्तर हज़ार, क्योंकि मैंने आपको बताया था जो ज़्यादा वाला अमाउंट रहता है ना उसी को हम लोग दोनों साइड में लिखते हैं। तो वन लाख सेवेंटी क्या है, ग्रेटर है, ज़्यादा है, इसके लिए हम लोग इसे दोनों साइड में लिख देंगे।
यहाँ पर बैलेंस कैरी डाउन कितना आएगा बच्चों, पता है आप लोगों को? तो ये हमें कैसे मिलेगा? तो पहले इसका टोटल करो, पाँच हज़ार पाँच सौ और ये चार हज़ार पाँच सौ, दोनों को जोड़ेंगे तो कितना होगा? दस हज़ार हो जाएगा, दस हज़ार चार सौ और ये पंद्रह सौ, यानी कि रुकिए, दस, ग्यारह, मतलब ग्यारह हज़ार नौ सौ आएगा, है ना? तो एक लाख सत्तर हज़ार में से देखो मैं यहाँ पे माइनस करके बताती हूँ, वन लाख सेवेंटी थाउजेंड में से अगर मैं ये इलेवन थाउजेंड नाइन हंड्रेड को माइनस करूँ तो कितना आएगा? जीरो जीरो, दस में से नौ गया तो एक, और इधर नौ में से एक गया तो आठ, छः में से एक गया तो पाँच, और इधर वन, यानी कि one lakh fifty eight thousand one hundred, बराबर। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं स्टूडेंट्स, देखो बैलेंसिंग फिगर यहाँ पे आया है one lakh fifty one thousand eight hundred, right. देखो इसको मैं ये सर्कल में कर देती हूँ, क्या लिखेंगे? बाय बैलेंस कैरी डाउन, यहाँ पे इतना बैलेंस होगा कैरी डाउन, फिर इसे ही हम लोग ब्रॉड डाउन भी कर लेते हैं तो अगले महीने के लिए, है ना। तो यहाँ पे क्या आएगा? मार्च एक, क्या लिखेंगे? टू बैलेंस ब्रॉड डाउन, कितना अमाउंट आएगा? एक पाँच एक आठ double zero, one lakh fifty one thousand eight hundred, ठीक है। तो हमने यहाँ पे कैश अकाउंट भी क्लोज कर लिया, आप लोग देख सकते हैं। अब बारी है किसकी? ये केदार के लोन के अकाउंट की, ठीक है। तो चलो अब इसका टोटल करो, बताओ कितना आएगा। ये तो सामने से ही दिख रहा है, पचास हज़ार आएगा, ठीक है। यहाँ पे बैलेंसिंग फिगर कितना आएगा? पचास हज़ार, राइट। तो देखिए यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, पचास हज़ार, और इधर ना डेट डालेंगे दो हज़ार उन्नीस, कितना फैब ट्वेंटी एट, क्या लिखेंगे? टू बैलेंस कैरिड डाउन, कितना बैलेंस यहाँ पे कम पड़ रहा है? पचास हज़ार, तो यहाँ पे हम लिख देंगे पचास हज़ार। ये है आपका बैलेंसिंग फिगर, राइट। इसे ट्रांसफर कर दो मार्च एक डाल करके, मार्च एक क्या लिखेंगे? बाय बैलेंस ब्रॉड डाउन पचास हज़ार, ठीक, कंप्लीट ना, यस। तो ये अकाउंट भी हमने क्लोज कर दिया। अब बारी है कैपिटल अकाउंट की, चलो इसको भी क्लोज कर देते हैं। तो इधर तो कुछ भी अमाउंट नहीं है, इधर देख लेते हैं कितना आएगा। तो बीस हज़ार और ये एक लाख बीस हज़ार, यानी कि एक लाख चालीस हज़ार आ जाएगा। अब क्या करेंगे, ये जो एक लाख चालीस हज़ार है ना, इसको दोनों साइड में लिख देंगे, ठीक। फिर यहाँ पे हमें क्या लिखना होगा, यहाँ पे डेट डालते हैं दो हज़ार उन्नीस फैब ट्वेंटी एट, ठीक है। यहाँ पे क्या लिखेंगे, टू बैलेंस कैरिड डाउन, कितना अमाउंट आएगा? एक लाख चालीस हज़ार, ठीक। और फिर इसको हम इधर कैरी डाउन, ब्रॉड डाउन कर देंगे, मार्च एक डाल करके क्या लिखेंगे? बाय बैलेंस ब्रॉड डाउन,
अच्छा लगे तो पार्टी से मंगा ले जहाँ थोड़ा थोड़ा वहीं
ठीक है। कितना आएगा? वन लाख फोर्टी थाउजेंड, ठीक। चलो तो ये वाला अकाउंट भी हमने यहाँ पे क्लोज कर लिया, कैपिटल अकाउंट। अब हम देखेंगे ये मोहन का अकाउंट, ठीक है। तो चलो इसको भी क्लोज कर देते हैं। तो यहाँ पे देखिएगा और डेबिट साइड में जितना अमाउंट है उतना ही क्रेडिट में भी है, मतलब यहाँ पे भी कुछ, मतलब यहाँ पर कुछ भी कैरी डाउन या फिर ब्रॉड डाउन नहीं आएगा, ठीक है। तो चलो जितना अमाउंट है वो हम लिख देते हैं पाँच हज़ार पाँच सौ, और इधर भी लिख देते हैं पाँच हज़ार पाँच सौ, ठीक है। तो ये तो आसान था ना, इसमें कुछ भी कैरी डाउन या फिर ब्रॉड डाउन हमें नहीं करना था। तो ये भी अकाउंट हमने क्लोज कर दिया। अब हम क्या करेंगे, ये स्टेशनरी अकाउंट को क्लोज करेंगे। तो देखिएगा इसका टोटल इधर कितना आएगा, चार हज़ार पाँच सौ, यहाँ पे हम लिख देंगे फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड, है ना। इस साइड भी हम लोग उतना ही अमाउंट लिखेंगे फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड, देख लीजिए, ठीक। और फिर यहाँ पे बैलेंस कैरी डाउन कितना आएगा स्टूडेंट्स, तो फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड ही आएगा क्योंकि इस साइड कुछ भी अमाउंट है ही नहीं। तो यहाँ पे हम लिखेंगे दो हज़ार उन्नीस और कौन सा महीना, फैब, डेट 28, राइट। क्या लिखेंगे, by balance carry down. Amount कितना आएगा, फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड। अब इसे ही हम लोग ब्रॉड डाउन कर देंगे अगले महीने के लिए। तो यहाँ पे हम लिखते हैं मार्च एक। मेरे साथ साथ आप लोग लिखते जाओ ताकि जब मैं बोलूँ ना तो आप सुन करके अपनी नोटबुक में लिख पाओगे, ठीक है। नहीं तो बाद में फिर अगर आपको कुछ नहीं दिखाई दिया, नहीं समझ में आया तो फिर प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है। इसके लिए मेरे साथ साथ करते जाओ। क्या लिखेंगे, to balance brought down, amount कितना आएगा, फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड, ठीक है। तो ये भी हमने कर लिया, यानी कि इतने सारे अकाउंट्स हमने क्लोज कर लिए। अब हमें ये वाला अकाउंट भी क्लोज करना पड़ेगा, चलो इसको भी कर लेते हैं। तो इधर कितना है, दो हज़ार है, तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे बच्चों, दो हज़ार। दोनों साइड में यही अमाउंट आएगा, जी हाँ बिल्कुल। अब इसे क्या करना है, यहाँ पे देखिएगा कैरी डाउन कितना आएगा, दो हज़ार ही आएगा ना बैलेंस कैरी डाउन। तो यहाँ पे डालेंगे हम लोग दो हज़ार उन्नीस फैब, कितना फैब आएगा, ट्वेंटी एट, ठीक। क्या लिखेंगे, बाय बैलेंस कैरी डाउन, अमाउंट कितना आएगा? दो हज़ार। तो ये लीजिए, मैंने यहाँ पर लिख दिया बच्चों दो हज़ार, ठीक है। फिर इसे ही हम लोग ब्रॉड डाउन भी करेंगे। यहाँ पे कितना तारीख डालेंगे तो मार्च एक डाल देंगे, मार्च एक। क्या लिखेंगे? टू बैलेंस ब्रॉड डाउन, और इसका अमाउंट आ जाएगा यहाँ पर कितना? दो हज़ार, ठीक है। तो हमने ये एडवर्टाइजमेंट अकाउंट को भी यहाँ पर क्लोज कर लिया है। अब बारी है goods distributed as free sample account की। तो चलो इसका टोटल करो, कितना आएगा? दो हज़ार। तो यहाँ पर हम लोग लिख देंगे दो हज़ार, ठीक। और यही वाला अमाउंट इस साइड भी हम लिखेंगे दो हज़ार। और फिर यहाँ पर बैलेंस कैरी डाउन कितना आएगा? दो हज़ार ही आएगा, राइट। तो यहाँ पे हम डालते हैं दो हज़ार उन्नीस और लिखते हैं फैब ट्वेंटी एट। क्या लिखेंगे? To balance carry down. Amount कितना आएगा? दो हज़ार। तो यहाँ पर हमने लिख दिया बच्चों दो हज़ार। फिर इसी को ब्रॉड डाउन भी कर देंगे, है ना। तो क्रॉस में ब्रॉड डाउन किया जाता है, आप जानते ही हैं। जैसे कि इधर हमने कैरी डाउन किया तो ब्रॉड डाउन करेंगे इसके इधर, यानी कि ये डेबिट में था ना तो अभी क्रेडिट में ब्रॉड डाउन करेंगे। यहाँ पे डालते हैं मार्च एक तारीख, क्या लिखेंगे? By balance carry brought down, ठीक है। अमाउंट कितना आएगा? दो हज़ार। तो यहाँ पर हमने लिख दिया बच्चों दो हज़ार, ठीक। चलो अब इसको भी क्लोज कर देते हैं मिस्टर देव के अकाउंट को। तो इसका टोटल कितना आएगा? चार सौ। चार सौ को दोनों साइड हम लिख देंगे, इधर भी और इधर भी, क्योंकि यही तो सबसे ज़्यादा अमाउंट है, इधर तो कुछ है ही नहीं, है ना। फिर यहाँ पे बैलेंस कैरी डाउन कितना आएगा? तो फोर हंड्रेड कैरी डाउन आ जाएगा, राइट। तो यहाँ पे हम लिखते हैं डेट डाल करके दो हज़ार उन्नीस फैब ट्वेंटी एट, क्या लिखेंगे? बाय बैलेंस कैरी डाउन। बोलिए कितना आएगा? चार सौ। अब इसे ही अगले महीने के लिए ट्रांसफ़र कर दो, तो क्या लिखेंगे? मार्च एक to balance brought down. Amount कितना आएगा? फोर हंड्रेड। तो यहाँ पर मैंने लिख दिया बच्चों फोर हंड्रेड, ठीक है। ये भी हमने क्लोज कर दिया। अब देखिएगा ये परचेस अकाउंट को हम लोग क्लोज करेंगे तो क्या करना होगा? टोटल करना होगा। चलो करते हैं। इसका टोटल कितना आएगा? पाँच हज़ार पाँच सौ, एक हज़ार पाँच सौ, पाँच हज़ार छः सौ। रुको मुझे जोड़ने दो। ये इसमें चला गया तो छः हज़ार हो जाएगा, मतलब ये सात हज़ार, ठीक है। सात हज़ार और ये पाँच हज़ार छः सौ, तो सात पाँच बारह, बारह हज़ार, बारह हज़ार छः सौ, ठीक है। तो ये दोनों साइड में हम लिख देते हैं, एक बार देख लो, यही आएगा ना, पाँच पाँच दस, हाँ सही है, बारह हज़ार छः सौ, ठीक है। इसे हम लोग दोनों साइड में लिख देंगे।
राइट। यहाँ पर बैलेंस कैरी डाउन कितना आएगा, तो इधर कुछ अमाउंट है ही नहीं, मतलब ये पूरा के पूरा आ जाएगा। यहाँ पे डालेंगे 2019 और फैब 28, क्या लिखेंगे, बाय बैलेंस कैरी डाउन कितना आएगा, 12,600। यही है हमारा बैलेंसिंग फिगर, ठीक है। अब इसको इधर ट्रांसफर कर दो, यहाँ पे लिखेंगे मार्च 1। काफ़ी हल्का हो गया ना, रुको मैं थोड़ा इंक डालती हूँ। क्या लिखेंगे, टू बैलेंस ब्रॉड डाउन कितना आएगा, 12,600, ठीक है। चलो आगे चलते हैं, ये वाला अकाउंट भी हमने क्लोज कर दिया। अब बारी है शेखर के अकाउंट की, तो अगर मैं इसका टोटल करूंगी तो कितना आएगा इधर 5,600, ये लीजिए मैंने 5,600 लिख दिया, ठीक है। और इधर भी इतना ही आएगा 5,600। बैलेंस कैरी डाउन कितना आएगा यहाँ पर 5,600 आएगा, मतलब बैलेंसिंग फिगर इतना आएगा। यहाँ पे डेट डालेंगे 2019 फैब 28, ठीक। क्या लिखेंगे, टू बैलेंस कैरी डाउन 5,600, ठीक है। अब ये कैरी डाउन को ब्रॉड डाउन भी कर दो, तो क्या लिखेंगे इधर, मार्च 1 तारीख, बाय बैलेंस ब्रॉड डाउन, अमाउंट कितना आएगा तो 5,600, यहाँ पे हम लिख देते हैं बच्चों 5,600, ठीक है, यस। तो ये हमने कर लिया। उसके बाद से यहाँ पे सागर के अकाउंट की बात कर लेते हैं, तो चलो इसका भी टोटल करते हैं। तो इधर कितना है, 6,300 है ना, यहाँ पे हम लिख देंगे बच्चों 6,300, ठीक है। और इधर भी कितना लिखेंगे, 6,300 लिखेंगे, यहाँ पे लिखते हैं, रुकिए, 6,300, ठीक। यहाँ पे बैलेंस कैरी डाउन कितना आएगा, इतना ही आएगा। डेट डाल देते हैं 2019 फैब 28, ठीक। क्या लिखेंगे, बाय बैलेंस कैरी डाउन 6,300। अब ये जो बैलेंस कैरी डाउन है ना, इसी को हम ब्रॉड डाउन भी कर देते हैं। क्या लिखेंगे देखिएगा, मार्च 1, बहुत छोटा छोटा लिख रही हूँ ना, यस। क्या लिखेंगे यहाँ पर, टू बैलेंस ब्रॉड डाउन, ठीक है, yes, to balance brought down कितना आएगा, 6,300, यहाँ पे हम लिख देते हैं 6,300, ठीक है। तो फाइनली हमने ये वाला अकाउंट भी क्लोज कर लिया। अब ये लास्ट अकाउंट है, चाहो तो खुद से कर लो, चलो मैं ही कर देती हूँ इसको भी।
छः हज़ार तीन सौ, इधर भी आया छः हज़ार तीन सौ। कैरी डाउन कितना आएगा बैलेंस, यहाँ पर छः हज़ार तीन सौ, इधर डालेंगे दो हज़ार उन्नीस Feb twenty eight, to balance carry down छः हज़ार तीन सौ। चलो अब लास्ट में फाइनली यहाँ पे ब्रॉड डाउन भी कर दो, फिर उसके बाद ये क्वेश्चन हो जाएगा यहाँ पे complete. By balance brought down. Amount कितना आएगा छः हज़ार तीन सौ, तो यहाँ पे हम लिखेंगे छः हज़ार तीन सौ, ठीक है। यस, तो फाइनली आपका ये जो सेल्स अकाउंट है ये भी हो गया क्लोज। मतलब हमने ये सारे के सारे अकाउंट्स कर लिए हैं क्लोज, आप लोग देख सकते हो। यहाँ पर देखिएगा बच्चों, मैंने ना ये थोड़ा अमाउंट में गड़बड़ कर दी है, रुको। यहाँ पे क्या आएगा पता है आपको, यहाँ पे ना ये आएगा, रुको। जैसे कि अगर मैंने 170 में से देखो एक लाख सत्तर हज़ार में से अगर मैं इसको माइनस करूँ ग्यारह हज़ार नौ सौ को, तो ये नहीं आएगा, कुछ और आया था। ज़ीरो ज़ीरो दस में से नौ गया तो एक, ठीक है, फिर यहाँ पे नौ में से एक जाएगा तो आठ, और छः में से एक जाएगा तो पाँच। देखो one lakh fifty eight thousand one hundred आएगा। मैंने ना ये थोड़ा अमाउंट में चेंजेस कर दिया है, कोई बात नहीं, अभी मैं सही कर देती हूँ, ठीक है। तो ऐसी गलती आप लोग एग्जाम में मत कीजिएगा, मतलब मैंने सही ही कैलकुलेशन किया था लेकिन लिखते टाइम पे गड़बड़ हो गई। One five eight one double zero, ठीक है, यस, तो इसको आप लोग प्लीज़ सही कर लीजिए। One five eight one double zero, इधर भी हम लिख देते हैं एक पाँच आठ एक डबल ज़ीरो, ठीक है, यस। और बाकी सब तो राइट ही है, है ना, तो आप लोग देख लीजिएगा एक बार, है ना। तो हमने ये जो प्रैक्टिकल प्रॉब्लम नंबर सेवन था इसको कंप्लीट कर लिया, और प्रैक्टिकल प्रॉब्लम नंबर एट भी आपका कंप्लीटेड है, राइट। और अगर आपको क्वेश्चन नंबर नाइन भी चाहिए तो उसके लिए आप लोग ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइएगा, तो उसके लिए भी हम लोग वीडियो अपलोड कर देंगे, ठीक है। और आप लोग को बता दूं कि कोई भी वीडियो अगर आपको नहीं मिलता है तो आप लोग प्लेलिस्ट में जाइए, वहां से जाकर के आप लोग सारे वीडियोस को देख सकते हैं। हर एक लेसन के लिए हमने अलग से प्लेलिस्ट बनाई हुई है, ठीक है। और हर एक लेसन को पूरा बेसिक से लेकर के पूरा लास्ट तक मैंने सिखाया है, जैसे कि जो हमारा जर्नल हो गया या फिर उसके पहले के जो चैप्टर्स थे, सारी चीज़ों को हमने बहुत ही अच्छे तरीके से करवाया है। तो आप लोग प्लेलिस्ट में जाओ और जा करके सारे वीडियोज़ को देखो, कुछ भी स्किप मत करो। अगर आप लाइन से वीडियोज़ देखोगे ना पक्का आपको समझ में आएगा, बहुत ही सिंपल है, ठीक है। बस आपको एक काम करना है, जो भी वीडियोज़ है ना उनको लाइन से देखो, ठीक है। लाइन से देखोगे तो कुछ डाउट आएगा ही नहीं, फिर भी कुछ भी डाउट आता है तो आप मुझसे ज़रूर पूछ सकते हैं, ठीक है। और Telegram चैनल को अगर आप लोगों ने ज्वाइन नहीं किया है तो वो भी कर लीजिएगा, और Instagram पे भी आप लोग हमें फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए बच्चों चलते हैं और मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Good bye everyone.